हेलो दोस्तो वेलकम को आवार चैनल अन्फोर जोब आज की इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश और 1950 से पहले जब इस सन्युक प्राम था वहां के सभी राजिपालों के कारेकाल के बारे में विस्तार से जानेंगे तो दोस्तो वीडियो श्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं मेरी वीडियो श्यूड़ी अफड़ेट्स के लिए आप मेरी इस सोसिल मीडिया एंडल को जोईन फॉलो कर सकते हैं और दोस्तों अगर आप अपने इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहां जॉइन बट्न पर क्लिक करके चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं तो बिना किसी डिले के वीडियो श्टार्ट करते हैं और सबसे पहले दोस्तों आपको इस्क्रीन पर ब्रिटिस भारत के सन्युक्स प्रांथ के गवर्नर जो की 1921 से 1947 तक थे उनके नाम आप यहां पर देख लिजिए ये सबी ब्रिटिस इंडिया के गवर्नर थे और जब 1935 लागू हुआ था उसके बाद हैरी ग्राहम है सन्युक्स प्रांथ के राजजिपाल थे इनका कारेकार एक अप्रेल 1937 से 6 दिसंबर 1949 तक रहा था नेक्ष्ट गवर्नर से दोस्तों मौरिस गार्नियर हैलेट जो कि 7 दिसंबर 1949 से 6 दिसंबर 1945 तक युनाइटिट प्रोवि अहली महिला राजिपाल बनी थी इनका जन दोस्तों 13 फर्वरी 1889 को हैदराबाद में हुआ था जो अब इस त्यलंगारा में है दोस्तों 15 अगस्त 1947 को गवर्नर कोष्ट समाली और 2 मार्च 1999 तक यानि के अपने निधन तक इस पद पर रही थी और इनके निधन के बाद के लाश्ट गवर्नर रहते हैं इसके बाद दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हमारा संविदान लागू हुआ और सन्युक प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया तो आए अब हम उत्तर प्रदेश के राजिपाल के बारे में जान लेते हैं तो उत्तर प्रदेश के फ अरुच में हुआ था और इनका कारेकार 2 जून 1952 से 9 जून 1957 तक रहा था दोस्तों वेवी गिरी इनका पूरा नाम वरागिरी वैंकर गिरी था ये उत्तर प्रदेश के थर्ड गवर्नर अप्वाइंट किये गये थे इनका जन 10 अगस्त 1894 को मद्रास प्रेजडेंसी के बेर इनका कारेकार 1 जुलाई 1960 से 15 अप्रेल 1962 तक रहा दोस्तों 25 दास पांचवे राजेपाल अपॉइंट किये गये थे इनका जन 8 मार्च 1889 को मद्रास प्रेजडेंसी के गंजम डिस्टिक्ट में हुआ था इनका कारेकार 16 अप्रेल 1962 से 30 अप्रेल 1967 तक रहा था और आपको बत बेजवार गोपाल रेड़ी छटवे राजेपाल थे इनका जन 5 अगस्त 1907 को मद्रास प्रेजडेंसी के नेलोर में हुआ था ये 1 माई 1967 को अपॉइंट किये गये थे और 30 जून 1972 तक इसपद पर थे हैं दोस्तो जर्ष्टिस ससित कांत वर्मा 1 जुलाई 1972 से 13 नॉमबर 1972 तक उत्तर प्रदेश के राजेपाल थे हैं उत्तर प्रदेश के आठवे गवर्नर अकबर अली खान थे इनका जन 20 नॉमबर 1899 को हैद्राबाद में हुआ था और इनका कारेकार 14 नॉमबर 1972 से 24 अक्टूब 1977 तक रहा था दोस्तो दसवे राजेपाल गनपत राओ देवजी तापसी थे इनका गवर्नर टम 2 अक्टूबर 1977 से 27 फरवरी 1980 तक रहा चंदेश्वर प्रशाद नरायन सिंग उत्तर प्रदेश के 11 राजेपाल थे इनका जन 18 अप्राइल 1901 को बंगाल प्रेजडेंसी के सार दोस्तो इनका जन 5 अप्राइल 1923 को राजस्तान के बिकानेड में हुआ था दोस्तो इन्होंने 31 मार्श 1950 को गवर्नर पत की सपतली और 11 फरवरी 1990 तक इस पत पर थे इनका जन 21 अगस्त 1927 को हैदराबाद इस्टेट के महभूब नगर में हुआ था और इनका कारेकार 12 फरव में उत्तर परदेश के राजिपाल थे जब बाबरी मस्जीद को तोड़ा गया था मोतिलाल वोरा उत्तर परदेश के चौदव में राजिपाल रहे थे इनका जन 20 दिसंबर 1928 को जोजपूर इस्टेट के निमभी जोधा में हुआ था जो वर्तमान में राजस्थान का के मंत्री वीरा चुके थे आप यहां आई बोटन पर क्लिक करके यहां के सीम की लिष्ट को देख सकते हैं मुहम्मद साफिक कुरेशी उत्तर प्रदेश के पंद्रहवे राजिपाल थे इनका जन 24 नौंबर 1928 को जम्मूर कस्मीर में हुआ था और इनका पहला कारेकाल दोस 20 जुलाई 1996 से 17 मार्च 1998 तक रहा सेकेंड टाइम दोस्तों मुहम्मद साफिक कुरेशी 17 मार्च 1998 से 19 अप्रेल 1998 तक उत्तर प्रदेश के राजिपाल थे इनका जन 1 अक्टूबर 1928 को यम्ना नगर में हुआ था और इनका गवर्नर का कारेकाल 20 अप्रेल 1998 से 23 नौंबर जुलाई 2004 तक रहा था सुधर्शन अगरवाल दोस्तों उत्तर प्रदेश के 19 वे राजिपाल थे इनका जन 19 जून 1931 को लुधियाना में हुआ था और इनका टर्म ऑफ ओफिस 3 जुलाई 2004 से 7 जुलाई 2004 तक रहा था टीवी राजिसपर दोस्तों उत्तर प्रदेश के 20 वे में हुआ था दोस्तों भी डिस्टिक्ट तमिलाडू में है इनका कारेकार 8 जुलाई 2004 से 27 जुलाई 2009 तक रहा था और दोस्तों इन्हें 2012 में 5 विभूसर से सम्मानित किया गया था बनवारी लाल जोसी दोस्तों उत्तर प्रदेश के 21 वे राजिपाल थे इनका जन 27 मार्च 19 1936 को राजस्थान के नागोर डिस्टिक्ट में हुआ था 28 जुलाई 2009 को उत्तर प्रदेश के राजिपाल अपॉइंट किये गये थे और 17 जुन 2014 को इन्हों ने इस पत से इस्तिपादे दिया था इनके इस्तिफ़े के बाद अजीज कुरेशी को राजिपाल ने उठकिया ग इनका जन 16 अप्रेल 1934 को बॉंबे प्रेश्डेंसी के अटपड़ी में हुआ था और इनका कारेकार 22 जुलाई 2014 से 28 जुलाई 2019 तक रहा दोस्तों उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजिपाल आनंदी बेंट पटेल ने और इनका जन 21 नॉमबर 1941 को बॉंबे प्रेश्डेंसी के वीजापूर में हुआ और इन्हों अपना पत्समाला 29 जुलाई 2019 से दोस्तों ये गुजरार की पहली मैला मुख्यमंत्री पर रह चुकी हैं दोस्तों आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताईए कि गवर्नर को अप्वाइन कौन करता है और किसी राज के राजिपाल को स उत्तर प्रदेश के सभी गवर्नर को काउंट करेंगे तो ये नंबरी चेंज हो जाएगी और दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश के सभी मुख्यमंत्यों के बारे में जानकारी चाते हैं तो आप यहां आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं तो दोस्तों अगर आपक का बहुत बहुत धन्यवाद